એકદમ હર હર મહાદેવ। આ એ નારો છે જે સોમનાથને બચાવવા માટે ગુજરાતભરના લોકો એક થઈને લડતા, વિધર્મીઓ સામે લડતા લડતા એક જ નારો બોલતા, હર હર મહાદેવ. નો સ્વાભાવિક છે, એ સમયે જે મુસ્લિમ આક્રમણો આ દેશ ઉપર થયા એ.
ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? अभी मैं अहमदाबाद गुजरात में हूँ। आज मैं Nayika Devi फिल्म के Trailer लॉन्च के लिए अहमदाबाद आया था। आज मतलब कल शाम को ही मैं पहुंच गया था। कल सुबह करीब सात साढ़े सात बजे मैं निकला था और लगभग ग्यारह घंटों में मैं पहुंच गया था। वैसे हमारे चैनल से जितने मित्र जुड़े हुए हैं उन्हें Nayika Devi फिल्म के बारे में पता ही है। आ, फिल्म को जब अनाउंस किया गया था उसके अनाउंसमेंट वीडियो पर, उसके बाद में जब पोस्टर रिलीज़ हुआ था, फिर जब टीज़र रिलीज़ हुआ, हमने फिल्म के बारे में बात की हुई, तो आप सभी मित्र फिल्म के बारे में जानते ही है। और आज अठारह अप्रैल को Nayika Devi फिल्म के Trailer को लॉन्च किया गया और छः मई को ये फिल्म थिएटर में रिलीज़ होने वाली है। सबसे पहले तो मैं इस फिल्म के जो प्रोड्यूसर है उमेश शर्मा जी और फिल्म में जिन्होंने महारानी Nayika Devi जी की भूमिका निभाई है Khushi Shah जी, उनका मैं हृदय से धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे इस Trailer Launch इवेंट के लिए बुलाया। सच में देखिए, आज मैं उमेश शर्मा जी, Khushi Shah जी और फिल्म के जो डायरेक्टर हैं नितिन जी, आ, उन उन सब उन सब से मेरी बात हुई और जो मधुर स्वभाव, नम्रता मैंने आज देखी ना, बहुत बहुत कम लोगों में ऐसी नम्रता और इतना मधुर स्वभाव हमें देखने को मिलता है। और दोस्तों, आज मैं Trailer लॉन्च में आया, उससे पहले भी फिल्म के जो प्रोड्यूसर है उमेश जी, उन्होंने मुझसे बात की थी और आज भी मेरी उनसे बात हुई। मैं इतना विश्वास से कह सकता हूँ कि ये फिल्म बस उन्होंने बनाने के लिए नहीं बनाई है। मतलब चलो आज यार देश में सब राष्ट्रवादी फिल्में बना रहे हैं, लोग देख रहे हैं, तो चलो हम एक फिल्म बना देते हैं। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पिछले तीन साढ़े तीन वर्षों से, उससे भी ज़्यादा समय से फिल्म के जो प्रोड्यूसर है उमेश शर्मा जी, उन्होंने इस फिल्म पर मेहनत की है। और मैंने जब उनसे बात की तो उनके हृदय में वो पीड़ा थी, मैंने देखा वो बात, देखी वो बात कि वे इस इतिहास को सब तक पहुंचाना चाहते हैं, सबको बताना चाहते हैं। उनके अंदर ये पीड़ा थी कि भाई सब मोहम्मद गोरी के बारे में तो जानते हैं, पर उस मोहम्मद गोरी को जिसने, जिन्होंने हराया, जिन्होंने मोहम्मद गोरी और उसकी, मोहम्मद गोरी की लाखों की सेना को गाजर मूली की तरह काटा, उन महारानी Nayika Devi जी के बारे में किसी को पता क्यों नहीं है। ये पीड़ा मैंने उनमें देखी। और साथ में ही विदेशी आक्रांताओं ने कैसे हमारे इतिहास को तोड़ा मरोड़ा, या फिर भारत स्वतंत्र होने के बाद भी किस प्रकार से हमारे गौरवशाली इतिहास को हमसे छुपाया गया, ये सारी बातें उमेश शर्मा जी बहुत अच्छी तरीके से समझते भी है और इन बातों की पीड़ा मैंने उनके अंदर देखी। उमेश शर्मा जी हो, Khushi Shah जी हो, जो डायरेक्टर थे फिल्म के, उन सब उन सबको जब मैंने सुना तो सच में उनके वो वो हृदय से इस इस इतिहास को सब तक पहुंचाना चाहते हैं। और और ऐसी बहुत सारी फिल्में, ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स उनके मन में ऑलरेडी है जो उन पर उन उन पर वे फिल्में बनाना चाहते हैं। उमेश जी फिल्म के जो प्रोड्यूसर है, तो एक सच्चे हृदय से उन्होंने ये फिल्म बनाई है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो मैंने आज बड़े स्क्रीन पर इस फिल्म के Trailer को देखा और देखिए, एक मुझे तो Trailer देखकर लग ही नहीं रहा था कि ये मतलब एक रीजनल फिल्म इंडस्ट्री की फिल्म मुझे कहीं से भी लग, लग नहीं लग रही थी। एक बहुत बड़े स्केल पर बहुत अच्छे खासे बजट के साथ इस फिल्म को बनाया गया है और बहुत बड़े बड़े विजुअल सेट्स हम यहाँ पर देख सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण जो बात है कि जो इस फिल्म को बनाने के पीछे की जो उनकी भावना है वो भावना सच्ची है। ये ये बात सबसे ज़्यादा मायने रखती है। बाकी तो फिर बजट में थोड़ी बहुत कमी हो भी तो भी वो बातें कोई उतनी ज़्यादा मायने नहीं रखती है। अगर आपका भाव शुद्ध हो, वो बात सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। जैसे कि देखिए, रामानंद सागर जी की रामायण आज से चालीस वर्ष पहले बनी हुई है, पर आज भी जब हम उसे देखते हैं ना तो आंखों से अश्रु रुकते नहीं हैं। वो सारे भक्ति भाव वो हमारे मन में, वो टीवी सीरियल आज भी हमारे हृदय में जगाती है। और उसके बाद तो कितने सारे रामायण आए और कितने बड़े बड़े भाई कैसे कैसे बजट और वीएफएक्स के साथ काफ़ी सारी टीवी सीरियल्स वगैरह आई, पर क्या उनमें से एक का भी नाम हमें याद है? मुझे तो याद नहीं है भाई। तो ये ये बात महत्वपूर्ण होती है, भावना अच्छी होनी चाहिए फिल्म बनाने के पीछे की, और ये ये फिल्म वैसी ही है। एक सच्चे हृदय के साथ में और सच्ची भावना के साथ में इस फिल्म को बनाया गया है। तो Trailer ऑलरेडी अत्रि एंटरटेनमेंट ये, ये इस यूट्यूब चैनल पर इसे आज दोपहर को ही रिलीज़ किया गया है। आप उसे ज़रूर देखना, उसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दे दूंगा। और वैसे आ, मैंने उन सबसे प्रार्थना की है, फिल्म की जो प्रोड्यूसर है Khushi Shah जी है, आ, जो डायरेक्टर है नितिन जी, आ, वे सब भी उन हमारे चैनल पर एक बार फिर से आने वाले हैं। तब हम डिटेल में इस फिल्म के बारे में पूरी चर्चा करेंगे, इस फिल्म को बनाने के पीछे की उनकी पूरी जर्नी कैसी है, कैसे उन्होंने इस फिल्म को बनाया, उनका उद्देश्य क्या है, आगे वो कैसे फिल्में बनाने वाले हैं, तो काफ़ी सारी हम बातें करने वाले हैं। आ, तो मैं तो एक बात और आपसे कहना चाहूँगा कि इस फिल्म को आप अवश्य देखना। मतलब पता नहीं गुजरात से बाहर इस फिल्म को ज़्यादा स्क्रीन्स तो शायद नहीं मिल पाएंगी, पर फिर भी अगर आप मतलब गुजरात में तो सभी देखेंगे ही इस फिल्म को, मुझे पूरा विश्वास है, पर गुजरात के बाहर भी अगर महाराष्ट्र में भी हो सकता है कि कुछ स्क्रीन्स मिलेंगी, तो मैं तो अवश्य इस फिल्म को देखने वाला हूँ। और आज सभी सभी मित्रों से भी मैं प्रार्थना करूँगा कि इस फिल्म को आप अवश्य देखना। आ, एक बात मैं और कहना चाहता हूँ, आज मैं Malhar Thakar जी से मिला। आ, मतलब खुशी जी ने खुद ही उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस करवाया उनसे। मैंने तो भाई उनकी कितनी सारी फिल्में देखी हुई है, छेल्लो दिवस, शू थयो, उसके बाद लवनी भवाई और अभी गजब थई गयो, और भी आ, मैंने काफ़ी सारा, मैं उन, उन उनको बहुत पसंद करता हूँ। और आज मैं उनके साथ में मिला, उन उन्होंने मुझसे बात की, मुझे बहुत प्रसन्नता हुई।
आ, और इसके अलावा Chunky Pandey जी भी वहाँ पर आज आए हुए थे। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया रहा Trailer Launch इवेंट। बहुत उत्सुकता मैंने सब में देखी। Trailer Trailer को देखकर सच में पूरे शरीर पर रोंगटे खड़े हो गए थे। और दोस्तों सबसे बढ़िया बात मुझे Trailer Launch इवेंट की यही लगी कि Khushi Shah जी हो या फिर फिल्म की जो डायरेक्टर है नितिन जी, उन सब ने बड़े ही गर्व के साथ में शंभो शिवशंकर हर हर महादेव के नारे लगाए और पूरे थिएटर में हर हर महादेव के नारे गूंज रहे थे।
એકદમ હર હર મહાદેવ, હર હર મહાદેવ, હર મહાદેવ। આ એ નારો છે જે સોમનાથને બચાવવા માટે ગુજરાતભરના લોકો એક થઈ લડતા, વિધર્મીઓ સામે લડતા લડતા એક જ નારો બોલતા, હર હર મહાદેવ. અને વારંવાર ગુજરાત ઉપર આક્રમણ થયા છે. એ આક્રમણમાં શક્તિ જે મંત્રમાંથી મળતી હતી એ હર હર મહાદેવ છે. એટલે ફરી એકવાર વિનંતી કરું છું, આપણે બધા ગુજરાતના લોકો છીએ, ગુજરાતી છીએ, હર હર મહાદેવ,
હર હર મહાદેવ।
સત્ય ઘટના છે આ પાટણની. પાટણના મહારાણી Nayika Devi નાની ઉંમરે વિધવા થાય પછી ઘોરી નો સ્વાભાવિક છે એ સમયે જે મુસ્લિમ આક્રમણો આ દેશ ઉપર થયા, એ જ્યાં જ્યાં આ પ્રકારે ક્યાંક લાગે કે નબળા પડ્યા છે ત્યાં પહેલા હુમલા કરે. એ નબળું સમજીને પાટણ ઉપર હુમલો કર્યો, પણ નાયિકા દેવીએ એને એવી લડાઈ આપી, અહીંથી ભાગ્યો અને તેર વર્ષ સુધી પાછો ભારત સામે જોયું નથી. અને હું તો આ Nayika Devi, આ કેરેક્ટર, આવું વ્યક્તિત્વ જે ઇતિહાસમાં ક્યાંક દરબાયેલું હતું, એને ઉજાગર કરીને ગુજરાતની જનતા સમક્ષ લાવવા માટેનો પ્રયાસ ઉમેશભાઈ એમની ટીમે કર્યો, એના માટે ખૂબ ખૂબ એમનો આભારી પણ છું.
बाकी दोस्तों ये Video देखने के बाद आप Nayika Devi फिल्म का Trailer अवश्य देखना और वो Trailer देखने के बाद में आप फिर से इस Video पर आकर मुझे अवश्य बताना कि आपको Trailer कैसा लगा। ये Video देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।